Hello students, myself Rajendra Verma, team chemistry. हम लोग बेटा आज टेस्ट सीरीज श्रृंखला में halogen derivative, Grignard reagent, alcohol, phenol, ether से संबंधित आपने जो एग्जाम दिया है इसके क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं। मैं उम्मीद कर रहा हूं आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करके अच्छे से एग्जाम दे रहे हैं। ठीक है बेटा, करें स्टार्ट। हमारे पास पहला क्वेश्चन है, phenol gives tribromophenol when treated with bromine in aqueous solution but only ortho and parabromophenol in carbon di carbon disulfide solution because phenol जलीय विलयन में ब्रोमीन से अभिक्रिया करता है तो ट्राइब्रोमोफिनॉल देता है, लेकिन कार्बन डाइसल्फाइड विलयन में केवल ऑर्थो और पैरा ब्रोमोफिनॉल देता है। ऐसा क्यों हो जाता है बेटा? ठीक है, देखते हैं। फिनॉल को अगर आप एक्वस मीडियम में यूज करते हैं ब्रोमीन के साथ तो इस फिनॉल का आयोनाइजेशन हो जाता है। आयोनाइजेशन होने से फिनॉक्साइड आयन बनता है। तो अगर मैं OH और O negative इन दोनों के प्लस एम इफेक्ट को कंपेयर करूं तो plus M effect O negative में ज्यादा होगा, OH में कम होगा। तो इसका मतलब है कि यहां पर बेंजीन की रिएक्टिविटी कम है और यहां पर बेंजीन की रिएक्टिविटी ज्यादा है बेटा। इसीलिए एक्वस मीडियम में अगर आप इसका ब्रोमिनेशन करवाएंगे तो प्रोडक्ट क्या मिलेगा बेटा? ट्राइब्रोमोफिनॉल। अब देखते हैं इसके options. In aqueous solution the bromine is ionized, जलीय विलयन में ब्रोमीन आयनीकृत होता है, नहीं। In aqueous solution phenol exist in equilibrium with phenoxide ion which has more activating effect. जलीय विलयन में फिनॉल फिनॉक्साइड आयन के साथ साम्य में रहता है जो कि अधिक सक्रियकारी, बिल्कुल सही है बेटा। इसका आंसर क्या रहेगा आपके पास? सेकंड आंसर आ जाएगा। बात समझ में आई बेटा? जलीय विलयन में एक्वस सॉल्यूशन में फिनॉल किसमें कन्वर्ट हो जाता है? फिनॉक्साइड आयन में। तो OH के तुलना में O negative का प्लस एम इफेक्ट ज्यादा होता है, तो यहां पर रिएक्टिविटी बढ़ जाती है। ठीक बेटा। Next question, which of the following is ambidentate nucleophile? निम्न में से कौन सा उभयधर्मी नाभिक स्नेही है? एम्बिडेंटेट न्यूक्लियोफाइल उभयधर्मी का मतलब है एक ऐसा नाभिक स्नेही, एक ऐसा न्यूक्लियोफाइल जिसमें दो अलग-अलग प्रकार के डोनर एटम हो, दाता परमाणु हो। तो इसमें हम देखते हैं ये तो आंसर हो ही नहीं सकता क्योंकि इसमें न्यूक्लियोफिलिक कैरेक्टर नहीं है। ये भी आंसर नहीं हो सकता क्योंकि इसमें न्यूक्लियोफिलिक कैरेक्टर ही नहीं है। इन दोनों की बात करें और एक Cl negative, ये न्यूक्लियोफाइल है, ये भी न्यूक्लियोफाइल है, लेकिन ये आंसर नहीं हो सकता। आपका आंसर क्या जाएगा? Cn negative, क्योंकि C यहां पर नेगेटिवली चार्ज्ड है तो ये भी डोनर एटम है और N भी यहां पर डोनर एटम है, तो एम्बीडेंटेट न्यूक्लियोफाइल कौन सा हो गया बेटा आपके पास? सेकंड आंसर आ गया, ठीक है। Best लीविंग ग्रुप, सर्वश्रेष्ठ निष्कासी समूह, Best लीविंग ग्रुप कौन सा होता है? Weak base is always good leaving group, weak base is always good leaving group. तो अगर आप इन सबको कंपेयर करेंगे तो आपके पास best leaving group no doubt कौन सा आने वाला है? आई नेगेटिव आने वाला है, ठीक है। Which solvent most suitable for SN2 reaction, कौन सा विलायक SN2 के लिए सर्वाधिक उत्तम होगा, उचित होगा? SN2 reaction के लिए हमें कौन सा सॉल्वेंट यूज करना चाहिए? पोलर एप्रोटिक सॉल्वेंट, ध्रुवीय एप्रोटिक विलायक बेटा हमें काम में लेना चाहिए। पोलर एप्रोटिक सॉल्वेंट आप इसमें से सर्च करोगे तो आपको आंसर क्या मिलेगा? DMSO, dimethyl sulphoxide. Clear बेटा? नेक्स्ट, आपको एक रिएक्शन दिया है और आपको इसमें मेजर प्रोडक्ट देखना है। तो आप जब इस रिएक्शन को कंप्लीट करेंगे तो आप देखिए ध्यान से, डाइल्यूटेड H2SO4 है, एल्कीन है, तो आपको यहां पर इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन करना है, इलेक्ट्रॉन स्नेही योग करवाना है। तो यहां से आपको क्या मिलेगा? पहले H plus, ये H plus इसमें से क्या जनरेट करेगा? Stable carbocation. तो बेटा यहां इन दोनों में से कौन सी पोजीशन पर आपको स्टेबल कार्बोकेटाइन बनता हुआ दिखाई दे रहा है? नो डाउट यहां पर जो कार्बोकेटाइन बन रहा है ये एक स्टेबल कार्बोकेटाइन का काम करेगा। बात समझ में आ रही? यहां पर जो कार्बोकेटाइन बनेगा स्टेबल, क्योंकि यहां इस पोर्शन में रेजोनेंस हो रहा है, अनुनाद हो रहा है। अब हम क्या करेंगे, इसमें डाइल्यूटेड H2SO4 है, तो एज ए न्यूक्लियोफाइल कौन अटैक कर रहा है यहां पर? H2O। तो H2O यहां पर अटैक करेगा, तो यहां से आपको जो प्रोडक्ट मिलना चाहिए वो आप सर्च करेंगे तो कौन सा आंसर आएगा बेटा आपके पास इसमें? फर्स्ट आंसर आएगा, ठीक है। Correct order of reactivity for SN1 reaction, SN1 अभिक्रिया की प्रतिक्रियाशीलता का सही क्रम बेटा आपसे पूछा गया है। SN1 की रिएक्टिविटी आपको कंपेयर करनी है तो आपका फोकस किस पर होना चाहिए? स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटाइन पर होना चाहिए। स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटाइन इंक्रीज होगी तो SN1 के लिए रिएक्टिविटी ऑटोमेटिक इंक्रीज हो जाएगी। तो बेटा हम देखें इसमें से, इनमें से इसको अगर मैं यहां से रिलीज करूंगा ऐसा कार्बोकेटाइन मिलेगा। यहां से इसको रिलीज करूंगा तो यहां पर मुझे ऐसा कार्बोकेटाइन मिलेगा। यहां से अगर मैं इसको रिलीज करता हूं तो ये कार्बोकेटाइन यहां पर बनता है, और इसको अगर मैं यहां से रिलीज करता हूं ये कार्बोकेटाइन है। अब इनकी स्टेबिलिटी को कंपेयर कर लें आप, सबसे ज्यादा स्टेबल फर्स्ट होगा तो फर्स्ट की रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा, उसके बाद किसका नंबर आएगा बेटा, सेकंड का नंबर आएगा। Phenyl carbocation least stable carbocation है, तो अब हमें इसके अंदर फोर्थ को लेना होगा और सबसे लास्ट में किसका नंबर आएगा बेटा, थर्ड आएगा। First second fourth third, first second fourth third, आपके पास आंसर क्या आ रहा है, फर्स्ट आंसर आ रहा है। क्लियर है बेटा? कार्बोकेटाइन स्टेबिलिटी से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। Which can give white precipitate with AgNO3, AgNO3 के साथ कौन सा सफेद अवक्षेप देता है बेटा? व्हाइट प्रेसिपिटेट बनेगा किसकी वजह से, पहले तो ये क्लियर होना चाहिए। व्हाइट प्रेसिपिटेट AgCl formation की वजह से बन रहा है। किसकी वजह से बन रहा है बेटा? AgCl formation की वजह से बन रहा है, ये आपको ध्यान बनना है। यानी कि आपको ये देखना है इनमें से ऐसा कौन सा है जो easily Cl negative ion release कर सकता है, easily Cl negative ion release कर सकता है। तो ये तो आंसर हो ही नहीं सकता क्योंकि इसमें ब्रोमीन है। ये भी आंसर नहीं होगा क्योंकि इसमें ये Cl negative ion release नहीं करेगा। इसके रिलीज करने से, इसके रिलीज करने से फिनाइल कार्बोकेटाइन बनता है जो कि स्टेबल नहीं है, तो ये भी आंसर नहीं हो सकता। इन दोनों की बात करें, सेकंड से आप जब Cl को रिलीज करवाएंगे तो आपको Cl negative release करवाएंगे, तो यहां पर ये कौन से कैरेक्टर के साथ होगा बेटा, ये एंटी एरोमेटिक। ये कैसा है बेटा, एंटी एरोमेटिक, तो ये भी नहीं है। अब यहां से जब आप इसको रिलीज करवाएंगे तो जो कार्बोकेटाइन बनेगा वो बैक बॉन्डिंग के थ्रू अपने आप को क्या कर लेगा, स्टेबल कर लेगा। तो आंसर क्या आ गया बेटा आपका, फोर्थ आ गया। Which can give white precipitate with AgNO3, white precipitate किसका बनता है, AgCl का। इसका मतलब यहां पर क्या होना चाहिए, Cl negative ions present होने चाहिए, और वो ये Cl negative ion easily available करवा देता है बेटा। Which of the following reaction will give alcohol as a major product? निम्न में से कौन सी अभिक्रिया मुख्य उत्पाद के रूप में अल्कोहल का निर्माण करती है? अल्कोहल बनाना है एज ए मेजर प्रोडक्ट। चलो देखते हैं बेटा। यहां पर है अल्कोहलिक KOH, alcoholic KOH है तो ये कौन सी रिएक्शन को फेवर करेगा बेटा, E2 को फेवर करेगा। तो यहां पर जो प्रोडक्ट आएगा आपके पास वो एल्कीन होगा, अल्कोहल नहीं होगा, मेजर प्रोडक्ट एल्कीन होगा बेटा। यहां पर एक्वस KOH है, तो एक्वस KOH है तो इसके अंदर जो प्रोडक्ट मिलेगा वो अल्कोहल होगा।
न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, कौन सी रिएक्शन हो जाएगी बेटा यहां पर? Nucleophilic substitution S N two reaction favour हो जाएगी यहां पर। इसके अंदर ड्राई दिया हुआ बेटा, ड्राई सिल्वर ऑक्साइड अगर आप काम में लेते हैं अल्कोहल के साथ, हेलोजन डेरिवेटिव के साथ, तो इसका जो प्रोडक्ट होगा वो क्या होगा? ईथर होगा। तो आपसे पूछा है will give alcohol as a major product, answer कौन सा आ जाएगा बेटा आपके पास? सेकंड आंसर आ जाएगा। बात क्लियर हो गई। अब इस रिएक्शन को देखें आप, यहां पर आप देख पा रहे हैं C two H five O H एक पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट है, पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट है, पहला पॉइंट। दूसरा, ये न्यूक्लियोफाइल का भी काम कर रहा है। ये किसका काम कर रहा है? न्यूक्लियोफाइल का भी काम कर रहा है। टेम्परेचर यहां प्रोवाइड नहीं करवाया हुआ है, और हम देखें इनमें से तो आपके माइंड में यहां पर बातें आनी चाहिए, जब पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट है और वही न्यूक्लियोफाइल का काम कर रहा है तो वहां पर आपके माइंड में E1 और SN1 की बात आनी चाहिए। टेम्परेचर प्रोवाइड करवाया जाए तो वहां पर हम किसके लिए रिएक्शन करेंगे? E1 के लिए। और अगर टेम्परेचर नहीं है तो हमारा फोकस किस पर होना चाहिए? SN1 पर होना चाहिए बेटा। तो SN1 के बारे में सोचेंगे। SN1 के बारे में सोचने से पहले हमें देखना होगा, यहां से एक कार्बोकेटाइन बनेगा, यहां से हाइड्राइड शिफ्ट हो जाएगा, ये कार्बोकेटाइन यहां ट्रांसफर होगा, तो इसके ऊपर ये अटैक कर देगा, ये इस पर अटैक करेगा, यहां पर, यहां पर अटैक होगा बेटा, ये यहां पर अटैक करेगा। तो आपके पास आंसर कौन सा रहेगा इसमें? थर्ड आंसर आ जाएगा। पहले कार्बोकेटाइन बनेगा, हाइड्राइड शिफ्ट से कार्बोकेटाइन अपने आप को स्टेबल करेगा, शिफ्ट करने के बाद जो कार्बोकेटाइन मिल रहा है उस पर ये एज ए न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा, तो आंसर आ जाएगा। ठीक है। Which of the following can undergo E1 reaction, निम्न में से कौन E1 अभिक्रिया दे सकता है, ये देखना है। Tertiary butyl alcohol concentrated H2SO4 के साथ हीट किया जा रहा है, टर्सरी ब्यूटाइल अल्कोहल है, तो ये रिएक्शन कौन सा हो गया? डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल, जो यहां पर E1 mechanism को फॉलो करने वाला है, E1 mechanism को फॉलो करेगा बेटा ये। Tertiary butyl bromide C2H5ONaO temperature के साथ है, तो ये कौन सी रिएक्शन को यहां पर फॉलो करने वाला है बेटा? E2 reaction को फॉलो करने वाला है। Tertiary butyl chloride alcoholic KOH है, ये भी किसको फॉलो करेगा? E2 को फॉलो करेगा। आपसे E1 reaction के बारे में पूछा गया है, तो आंसर क्या रहेगा? फर्स्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है।
Correct order of SN2 reaction among the following. SN2, SN2 के लिए आपसे करेक्ट ऑर्डर पूछा गया है, तो SN2 का जो करेक्ट ऑर्डर है वो देखा जाता है किसके बिहाफ पर, या तो लिविंग ग्रुप चेक किया जाता है या क्राउड चेक किया जाता है, तो ऐसा इसके अंदर आपको नहीं मिलेगा। तो एक और फैक्टर रहता है, ट्रांजिशन स्टेट स्टेबिलिटी को भी यहाँ कंसीडर किया जाता है। तो जिसमें ट्रांजिशन स्टेट स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा होगी उसके लिए SN2 reactivity भी सबसे ज्यादा हो जाएगी। यहाँ पर ये जनरल एक ऑर्डर है, इसको आप डायरेक्ट थोड़ा सा याद रखने के पॉइंट से याद रख सकते हो। अब ट्रांजिशन स्टेट स्टेबिलिटी अगर आप याद नहीं रख पाओ तो थोड़ा सा इसको एक याद रखने का तरीका बना सकते हो। अल्फा कार्बन पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप अटैच हो, अल्फा कार्बन पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप अटैच हो तो SN2 के चांस बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब हुआ कि फर्स्ट, फर्स्ट के बाद सेकंड, सेकंड के बाद थर्ड, और यहां तो SN2 के चांस है ही नहीं, तो सबसे लास्ट में क्या चला जाएगा, फोर्थ चला जाएगा, आंसर आ जाएगा फर्स्ट। SN2 के लिए क्या चेक करते हैं, लिविंग ग्रुप एबिलिटी चेक करते हैं, गुड लिविंग ग्रुप होगा SN2 fast हो जाएगा। क्राउडिंग स्टेरिक हिंड्रेंस मिनिमम होना चाहिए, और इसके अलावा एक पॉइंट है स्टेबिलिटी ऑफ ट्रांजिशन स्टेट, तो इसके प्रेजेंस में ट्रांजिशन स्टेट सबसे ज्यादा स्टेबल होगा, इसके बाद ट्रांजिशन स्टेट की स्टेबिलिटी कम हो जाएगी, इसकी प्रेजेंस में ट्रांजिशन स्टेट की स्टेबिलिटी और भी कम हो जाएगी, ये सबसे लास्ट में आ जाएगा बेटा, ठीक है। Which statement is correct? On increasing the concentration of polar protic solvent, rate of SN1 increases. Polar protic solvent के बारे में बोल रहा है बेटा। SN1 reaction का अगर हम स्टडी करते हैं तो वहां पर सॉल्वेंट कौन सा यूज होता है, पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट यूज होता है बेटा, पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट। अब पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाओगे तो नो डाउट SN1 के लिए रेट इंक्रीज होगा, लेकिन ध्यान रखें न्यूक्लियोफाइल की कॉन्सेंट्रेशन का SN1 पर कोई इंपैक्ट नहीं होता, कोई इफेक्ट नहीं होता। न्यूक्लियोफाइल की कॉन्सेंट्रेशन हाई हो लो हो, SN1 की रिएक्शन पर कोई चेंज नहीं होगा। तो on increasing concentration of polar protic solvent rate of SN1, ये करेक्ट है बेटा। On increasing the concentration of nucleophile rate of SN1 increases, ये नहीं आएगा बेटा। Racemic mixture can be formed by SN2 reaction बोला यहां पर, SN2, गड़बड़ नहीं, गड़बड़ नहीं कर लेना बेटा, तो ये भी रॉन्ग हो गया, तो ये आएगा ही नहीं। आंसर क्या आ गया आपके पास, फर्स्ट आंसर आ गया। An SN2 reaction can give enantiomer of the reactant, नहीं। प्रोडक्ट विद रेसेमिक मिक्सचर, नहीं। ए मिक्सचर ऑफ डायस्टीरियोमर, नहीं। A single, yes. SN2 reaction में अगर आप स्टीरियो केमिस्ट्री कॉन्सेप्ट को अप्लाई करेंगे तो जो प्रोडक्ट बनेगा वो प्रोडक्ट बनेगा इन्वर्जन, तो सिंगल स्टीरियो आइसोमर बनता है बेटा। क्या बनता है, सिंगल स्टीरियो आइसोमर बनता है।
अब यहाँ पर आप देखें इस रिएक्शन में क्या हो रहा है, कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 और कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4, इस कॉम्बिनेशन को जब भी आप यूज करते हैं आपके माइंड में इमीडिएट आना चाहिए NO2 plus electrophile use करने जा रहे हैं हम, और ये बेंजीन पर अटैक करेगा। अब यहाँ पर क्या है, CH3 attach है जिसका हाइपर कॉन्जुगेशन इफेक्ट होता है, यानी कि through hyper conjugation benzene ring में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज करता है। इसके लिए प्लस एम इफेक्ट होता है, ये प्लस एम इफेक्ट के थ्रू बेंजीन रिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज करता है। इनमें से डोमिनेट कौन करेगा बेटा? No doubt plus M dominate करेगा। तो रिएक्शन किसके अकॉर्डिंग कंप्लीट होने वाली है, यहां पर ड्राइविंग फोर्स का काम कौन करने वाला है? OME यहां पर ये काम करने वाला है। सीधी सी बात है। अब ये ग्रुप कैसा होता है? ऑर्थो एंड पैरा डायरेक्टिंग होता है बेटा। कैसा होता है बेटा? ऑर्थो एंड पैरा डायरेक्टिंग होता है बेटा। तो इसकी पैरा पोजीशन तो ऑलरेडी ब्लॉक है, तो इस इलेक्ट्रोफाइल को आप कहां पर अटैच कर सकते हो, इसके रिस्पेक्ट जो भी ऑर्थो पोजीशंस हैं यहां पर आप इसको अटैच करके सोच सकते हो। तो देखें ये रहा आपका answer, NO2 group, NO2 positive जो है इसके रिस्पेक्ट ऑर्थो पोजीशन पर अटैच हो गया। बात क्लियर हो गई। पहले आपको ये ध्यान रखना है इलेक्ट्रोफाइल कौन सा है, पता लग गया। फिर बेंजीन में पोजीशन फाइंड आउट करनी है, वो किससे पता लगते हैं? डायरेक्टिंग इफेक्ट ऑफ सब्स्टिट्यूएंट से। यहां दो सब्स्टिट्यूएंट है, एक हाइपर कॉन्जुगेशन के थ्रू, एक प्लस एम। डोमिनेट कौन करता है? Plus M. Plus M के अकॉर्डिंग आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे, ठीक है। The order of reactivity of methyl halide in formation of Grignard. Grignard reagent के लिए जब आपको रिएक्टिविटी देखनी है तो no doubt R I, R B R, R C L, इसी को कंसीडर किया जाता है। लीविंग ग्रुप एबिलिटी यहां भी काम आती है। तो R I, R B R, R C L, answer क्या आ गया? फर्स्ट आ गया, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। Two chloro two methyl butane on reaction with alcoholic KOH, two chloro two methyl butane, ये two chloro two methyl butane है बेटा, on reaction with alcoholic KOH, कौन सा रिएक्शन? E2, E2 बेटा, ठीक है। अब आपके पास ये अल्फा है, ये बीटा है और ये भी बीटा, इसको बीटा डैश कंसीडर कर लेता हूं मैं। तो आपके पास ऑप्शन होगा, आप यहां पर एलिमिनेशन कर सकते हैं, आप यहां पर भी एलिमिनेशन कर सकते हैं। मेजर प्रोडक्ट के बारे में पूछा है बेटा, मुख्य उत्पाद आपसे पूछा है, तो सेटजेफ प्रोडक्ट क्या बनता है? मेजर प्रोडक्ट बनता है इस रिएक्शन में। तो यहां पर ये मोर स्टेबल है, सेटजेफ प्रोडक्ट है। One two three four, two methyl but two ene, two methyl but two ene, third answer आपके पास आ गया। क्लियर बेटा? ठीक है, कौन सा मैकेनिज्म? E2 mechanism.
Consider the following reaction. The reaction proceeds with 98% racemization. Reaction may follow. अब देखें यहां पर ये 3 डिग्री, ये 2 डिग्री है, बात समझते चले जाएं बेटा। H2O polar protic solvent है, H2O nucleophile भी है, तो ये रिएक्शन कौन से मैकेनिज्म को फॉलो करने वाला है ये देखना है। अब यहां पर जो प्रोडक्ट बना है वो प्रोडक्ट कौन से मैकेनिज्म को फॉलो करके बना, पूछा बेटा क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलना है, इसको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलना है। प्रोडक्ट न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन से बना है, प्रोडक्ट न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन से बना है, इसलिए थर्ड और फोर्थ तो वैसे ही रिजेक्ट हो गए क्योंकि आपको प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग सोचना है। अब यहां SN1 है या SN2 है इसको ही चेक करना था। H2O polar protic solvent है और एक न्यूक्लियोफाइल का भी काम कर रहा है, वीक न्यूक्लियोफाइल है ये, तो किसके फेवर में चला गया, SN1 के फेवर में चला गया। और यहां भी इसका हिंट दिया हुआ है, रेसेमाइजेशन कहां होता है, SN1 में होता है। ये भी एक बहुत बड़ा हिंट आपके पास अवेलेबल है। देखें इस रिएक्शन में Cl C double bond O Cl PH MgBr, तो बेटा इसमें ये दोनों Cl क्या है, लिविंग ग्रुप है। पहले क्या करेगा इसके अंदर ये, पहले क्या करेगा बेटा इसके अंदर बोलो, एडिशन एलिमिनेशन मैकेनिज्म होगा ना। ये न्यूक्लियो, ये न्यूक्लियोफाइल इस पर अटैक करेगा, एडिशन रिएक्शन, और फिर यहां से इसको हम रिलीज करेंगे एलिमिनेशन। तो इसके 1 मोल से ये एलिमिनेट हो जाएगा, इसका 2 मोल करेंगे तो ये भी एलिमिनेट हो जाएगा। तो बेटा पहले मुझे कुछ ऐसा, मैं डायरेक्ट बना रहा हूं, ठीक है। अब इस पर जब मैं दोबारा पीएच MgBr को यूज करूंगा तो ये न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन फॉलो हो जाएगी, और न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन के बाद O negative है वो यहां से H plus gain कर लेगा। क्या बना, अल्कोहल 3 डिग्री। आंसर क्या आ गया, बात समझ में आ रही है। पहले यहां पर जो रिएक्शन करवानी है वो रिएक्शन कौन सी होगी, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, उसके बाद एलिमिनेशन होगा। तो एडिशन एलिमिनेशन प्रोसेस, दोनों लीविंग ग्रुप हटा दो, कीटोन बना, कीटोन पर दोबारा अटैक करने से आपके पास क्या आ जाएगा, 3 डिग्री अल्कोहल आ जाएगा। ठीक है बेटा। क्यूमीन को ऑक्सीजन से रिएक्शन करवाना है, फिर हाइड्रोलाइसिस करवाना है एसिडिक मीडियम, ये तो आपके माइंड में अच्छे से सेट हो गया होगा कि क्यूमीन वाले प्रोसेस में आपको फाइनली आंसर क्या मिलता है, phenol plus acetone, phenol plus acetone आपके पास आंसर आता है। ठीक है।
अब यहां देखें, अब इसको इसके साथ जब HI के साथ ट्रीट करेंगे तो आपको ये देखना है इनमें से रिएक्शन कहां होने वाली है, इनमें से रिएक्शन कहां होने वाली है, इसको चेक करना है। ये स्ट्रांग बॉन्ड है due to resonance, double bond character है बेटा यहां पर, तो ये तो ब्रेक होगा नहीं, तो ये यहां पर रिएक्शन होने वाली है, यहां पर रिएक्शन होने वाली है। तो आपके पास जो आंसर पहले आएगा OH CH2I, पहले ये बनेगा। बात समझ में आ रही है? यहां पर रिएक्शन होगी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। कौन सी रिएक्शन होगी? न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, नाभिक सनही प्रतिस्थापन होगा। पहले प्रोटोनीकरण हो जाएगा, बाद में आई नेगेटिव इसको रिप्लेस कर देगा। अब आ जाओ आगे। इस कॉम्बिनेशन को अगर आप यूज करते हो तो आपको Br पॉजिटिव मिलता है बेटा, और Br पॉजिटिव एक इलेक्ट्रोफाइल है। अब आपको देखना है इसमें इलेक्ट्रोफाइल कहां पर अटैक करेगा, इसके अकॉर्डिंग, क्योंकि इसका कौन सा इफेक्ट लग रहा है, प्लस एम, थोड़ी देर पहले पढ़ा था हमने। अब ये होता है ऑर्थो पैरा, पैरा पोजीशन ब्लॉक है, यहां पर आपको अटैच करना है किसको, Br पॉजिटिव को। यहां पर Br पॉजिटिव अटैच होगा। देखो कौन सा आंसर आ रहा है बेटा, सेकंड आंसर आ जाए। कौन सा आंसर आ जाए बेटा? सेकंड आंसर आ जाएगा। क्लियर है? ठीक है। Which of the following reaction will not give ether as a major product? ऐसी कौन सी रिएक्शन है जहां पर ईथर एक मेजर प्रोडक्ट की तरह आपको नहीं मिल पा रहा है? चलो देखें बेटा, एल्काइल हैलाइड में सिल्वर ऑक्साइड ड्राई कंडीशन में यूज किया जाता है तो ईथर बनता है, डायरेक्ट याद करने वाली बात होती है तो। और ड्राई की जगह मॉइस्ट यूज करते हैं तो अल्कोहल बनता है, तो यहां ईथर बनेगा बेटा, नो डाउट ईथर बन रहा है यहां पर, डाई इथाइल ईथर। सेकंड की बात करें, सेकंड में ये थ्री डिग्री एल्काइल हैलाइड है और ये एथॉक्साइड है, तो यहां पर रिएक्शन कौन सी रहेगी? ई टू एल्कीन आएगा बेटा। ईथर चैप्टर में आपने विलियमसन ईथर सिंथेसिस पढ़ा है। वन डिग्री एल्काइल हैलाइड हो तो ईथर बनने के चांस हैं, ईथर बनेगा मेजर प्रोडक्ट। टू डिग्री में ईथर और एल्कीन दोनों बनते हैं, टेम्परेचर इंक्रीज होता है, एल्कीन की परसेंटेज इंक्रीज हो जाती है। थ्री डिग्री में एस एन टू के चांसेस तो बहुत ही कम हो गए, ई टू के चांस बहुत ज्यादा बढ़ गए, इसलिए प्रोडक्ट एल्कीन आएगा। इसकी बात करें, ठीक है, तो यहां पर आपको ईथर मिल जाएगा, ठीक है। इसकी बात करें यहां पर भी आपको ईथर मिल जाएगा, यहां भी ईथर मिल रहा है, यहां भी ईथर मिल रहा है, यहां भी ईथर, यहां ईथर नहीं मिल रहा है। Which of the following reaction will not give, will not give ether मुख्य उत्पाद के रूप में प्राप्त नहीं होता है। तो आंसर क्या है बेटा आपके पास? सेकंड। सेकंड में ईथर की जगह क्या बन रहा है? एल्कीन बन रहा है। बात समझ में आ रही है बेटा? ठीक है। What are the suitable reactant for the following ether synthesis? एक ईथर दिया है, इसके लिए सूटेबल आपसे रिएक्टेंट पूछे हैं। अगर मैं इस न्यूक्लियोफाइल को इस पर अटैक करवाता हूं तो ये बन जाएगा, बिल्कुल सही है। ये थ्री डिग्री है, थ्री डिग्री के केस में यहां पर मेजर प्रोडक्ट क्या बनने वाला बेटा? एल्कीन। इसको तो भूल जाओ, इससे बन रहा है। इन दोनों की रिएक्शन से ये जो प्रोडक्ट चाहिए वो नहीं बनेगा। इससे ईथर तो बनेगा लेकिन ये वाला ईथर नहीं बनेगा। इससे कौन सा ईथर मिलेगा बेटा आपको? C S three C, C S three, C S three, O C S three, ये वाला ईथर मिलेगा। हमें C H two P H चाहिए, तो ये भी आंसर नहीं। आंसर कौन सा आ गया आपके पास? फर्स्ट आंसर आ गया, ठीक है। Identify C in the following series. एक सीरीज दी है बेटा, इसमें आपको सी पता लगाना है। तो सी थ्री एच सेवन, इसको मैं ऐसे लिख लेता हूं, C S three, C S three, C H two, C H two, I, ऐसा भी लिख सकते हो इसको, C S three, C H, C S three, I, ऐसा भी लिख सकते हो इसको। इसमें क्या करेंगे आप? अल्कोहलिक के ओ एच ऐड करेंगे। कौन सी रिएक्शन हो रही है बेटा? ई टू रिएक्शन हो रही है। दोनों से ही सेम प्रोडक्ट मिलेगा, ठीक है। ये आ गया ए। अब इसमें एनबीएस, एनबीएस क्या करता है? ब्रोमिनेशन फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन के थ्रू एट एलाइलिक पोजीशन। तो इसमें एलाइलिक पोजीशन ये है, तो जब आप इसमें एनबीएस ऐड करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा यहां पर ब्रोमिनेशन। एनबीएस क्या करेगा बेटा यहां पर? ब्रोमिनेशन कौन से मैकेनिज्म के थ्रू? फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन के थ्रू। कौन सी पोजीशन पर? एलाइलिक पोजीशन पर।
ये बी हो गया बेटा। अब ये बी है, अब इसमें क्या करना है आपको, KCN ऐड करना है, यानी कि न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन अब करवा रहे हैं, तो CH2 CN CH double bond CH2, ये आंसर आएगा आपके पास सी। तो देखो ऐसा कौन सा आंसर आपके पास दिया हुआ है, सेकंड आंसर दिया, कौन सा आंसर दिया बेटा, सेकंड आंसर दिया है, ठीक है। आगे चले, which of the following reagent, which of the following reagent shown below would accomplish the following transformation। चलो देखते हैं, इसको इसमें कन्वर्ट करना है, क्या हो सकता है बेटा। अब अगर इसको डायरेक्ट यूज करोगे तो डायरेक्ट अल्कोहल बन जाएगा, क्या बन जाएगा, डायरेक्ट अल्कोहल बन जाएगा, तो फिर इसका कोई मतलब नहीं है। इसको यूज करोगे डायरेक्ट अल्कोहल बन जाएगा, इसका कोई मतलब नहीं है। HBr के साथ इसका कोई होने वाला रिएक्शन नहीं है। अब इसके बारे में सोचे, फोर्थ ऑप्शन, फोर्थ ऑप्शन को अगर आप इसमें यूज करेंगे तो पहले एल्कीन बनेगी बेटा, और अब आप इसमें ये वाली कंडीशन यूज कर रहे हैं, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन वाली condition, O M D M, Markovnikov rule के अकॉर्डिंग आप इसमें वाटर ऐड कर पाते हैं, तो आपका आंसर क्या चला जाएगा, फोर्थ आंसर आ जाएगा, ठीक है। Among the given pair, in which pair first compound reacts faster than second compound in SN2 reaction? कौन सा युग्म SN2 अभिक्रिया प्रथम यौगिक द्वितीय यौगिक की अपेक्षा तीव्र प्रदर्शन करता है? फर्स्ट कंपाउंड रिएक्ट फास्टर, ये 2 डिग्री है, ये 1 डिग्री है, तो फर्स्ट मोस्ट रिएक्टिव होगा। ये 2 डिग्री है, ये 3 डिग्री है, ये मोस्ट रिएक्टिव होगा। यहां पर अल्फा कार्बन, अल्फा कार्बन पर एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप है, ट्रांजिशन स्टेट को स्टेबलाइज करेगा। ये क्या करेगा, ट्रांजिशन स्टेट को स्टेबलाइज करेगा, तो ये मोर रिएक्टिव होगा। ये 3 डिग्री है, ये भी 3 डिग्री है, ठीक है। अब इसके अंदर हम SN2 की बात वैसे तो नहीं कर सकते 3 डिग्री में, लेकिन फिर भी अगर क्वेश्चन पेपर में है तो लिविंग ग्रुप को बात मानेंगे तो यही आंसर आएगा, ठीक है। तो आपसे पूछा है फर्स्ट मोर रिएक्टिव, तो आंसर क्या चला जाएगा, फर्स्ट आ जाएगा बेटा, ठीक है।
ब्यूटेन नाइट्राइल, ब्यूटेन नाइट्राइल का फॉर्मूला पहले पता होना चाहिए आपको, C S three C H two C H two C N, इसको कहते हैं बेटा ब्यूटेन नाइट्राइल। अब ये ब्यूटेन नाइट्राइल आपको कहां से मिल सकता है? फर्स्ट में AgCN है, AgCN में नाइट्राइल नहीं बनता है, आइसोसाइनाइड बनता है, तो ये तो आंसर हो ही नहीं सकते। थर्ड इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि यहां OH एक पुअर लिविंग ग्रुप है। आंसर क्या चला गया आपके पास? फोर्थ आंसर चला गया बेटा, ठीक है, इन द गिवन रिएक्शन, ठीक है। आप देखो ध्यान से, ये एराइल हैलाइड है, कंपाउंड कैसा आपके पास? एराइल हैलाइड है। एराइल हैलाइड में नॉर्मल कंडीशन में कोई न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन नहीं होता, हम स्पेशल केस अप्लाई करें तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हो जाता है। ऑर्थो पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप प्रेजेंट हो तो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हम करवा सकते हैं, सॉरी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हम करवा सकते हैं। तो यहां पर एराइल हैलाइड में न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होगा, electron withdrawing group NO2 present है। अब वो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन किसके लिए होगा? इस ब्रोमीन या इस ब्रोमीन, दोनों में से किसके लिए? अब ये देखना है, इसके रिस्पेक्ट ये पैरा पोजीशन पर है और इसके रिस्पेक्ट ये मेटा पोजीशन पर है, तो इसका ज्यादा इंपैक्ट किस पर रहेगा? इसके लिए रहेगा। तो ये रिप्लेस होगा बेटा, यहां से रिप्लेस हो जाएगा और ये इस पर अटैक कर। एराइल हैलाइड की ऑर्थो पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप आने से जो इंटरमीडिएट बनता है वो इंटरमीडिएट स्टेबलाइज हो जाता है, एनायन इंटरमीडिएट बनता है वो स्टेबलाइज हो जाता है, इसलिए ऐसा बोला जाता है। ये रिप्लेस होना चाहिए, बाकी कहीं कोई चेंज नहीं होना चाहिए। आंसर क्या चला जाएगा? फर्स्ट, ठीक है। Which of the following SN2 reaction is fastest? कौन सी SN2 अभिक्रिया सबसे तेज है? बेटा जी ये वन डिग्री है, ये वन डिग्री है, यहां ये टू डिग्री है, यहां ये टू डिग्री है। तो S N, S N to की बात हो रही है यहां पर बेटा, S N two, S N two में क्राउड मिनिमम होना चाहिए, तो टू डिग्री के रिस्पेक्ट वन डिग्री मोर रिएक्टिव है, छोड़ दो इनको, दोनों वन डिग्री है। अब हमें देखना है स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल, क्या देखना है? स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल। तो OH नेगेटिव और H2O में से स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल कौन सा होता है? OH negative will be strong nucleophile. Answer कैसा होगा? फर्स्ट आंसर, ठीक है।
अब इसको देखो, इसकी रिएक्शन पीसी से करवाओगे, पीसीसी से, तो आपको जो प्रोडक्ट मिलेगा पहले ये मिलेगा। पीसीसी से रिएक्शन करवाने पर आपके पास एल्डिहाइड आंसर आएगा ये। अब इस पर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की रिएक्शन करवानी है, ये इस पर अटैक करेगा और बाद में ये प्रोटोनेशन भी कर जाएगा, ये टू डिग्री अल्कोहल बनेगा बेटा। देखो ऐसा कौन सा आंसर है, सेकंड। कौन सा आंसर है बेटा, सेकंड आंसर, ठीक है। अब यहां पर हाइड्रोजन रिप्लेस हो जाएगा, O negative Na positive. इसकी रिएक्शन जब सी एस थ्री आई से करवाएंगे, ये इस पर अटैक करेगा, यहां पर कुछ भी चेंज नहीं होगा, इसका कॉन्फ़िगरेशन जैसा है वैसा ही रहेगा, कॉन्फ़िगरेशन में कोई चेंज नहीं आएगा। तो अब आप चेक कर लो कॉन्फ़िगरेशन, आंसर कौन सा आ जाएगा, सेकंड, ठीक है। आप देखें इसमें फिनॉल है, एक्वस मीडियम में ब्रोमीन है और SO3 भी है। आपको ध्यान रखना है फिनॉल के साथ ऑर्थो पैरा पोजीशन पर SO3H attach हो या फिर COOH attach हो, तो ये ग्रुप इप्सो रिएक्शन के थ्रू रिप्लेस किए जा सकते हैं। आपके एनसीईआरटी में एक रिएक्शन है पिक्रिक एसिड बनाने के लिए, फिनॉल का पहले सल्फोनेशन करवाया हुआ है, उसके बाद उसका नाइट्रेशन करवाते हैं तो पिक्रिक एसिड बनती है बेटा। वहां पर SO3H replace हो जाता है थ्रू NO2। कौन सी रिएक्शन? इप्सो रिएक्शन के थ्रू। तो वही सेम कंडीशन है, तो ये रिप्लेस भी हो जाएगा और इन पोजीशन पर भी साथ में ब्रोमीन आ जाएगा, तो ट्राई ब्रोमो वाला केस आएगा बेटा, सेकंड आंसर आ जाएगा, ठीक है। Arrange the following in decreasing order of reactivity towards SN1 reaction. SN1 के लिए किस पर फोकस करना होता है बेटा आपको? Stability of carbocation, stability of carbocation. चलो देखते हैं, इसको रिप्लेस करो, ये कार्बोकेटाइन बन रहा है। यहां बैक बॉन्डिंग हो रही है, यहां भी बैक बॉन्डिंग हो रही है। बैक बॉन्डिंग एक इफेक्टिव रेजोनेंस में काउंट होता है। अब इनमें से बैक बॉन्डिंग इफेक्टिव किसमें होगी? जिसमें अपना लोन पेयर डोनेट करने की टेंडेंसी ज्यादा है उसकी बैक बॉन्डिंग स्ट्रांग होगी। तो ऑक्सीजन के रिस्पेक्ट लोन पेयर डोनेट करने की टेंडेंसी नाइट्रोजन में ज्यादा है, इसलिए नाइट्रोजन जो बैक बॉन्डिंग करेगा वह स्ट्रांग बैक बॉन्डिंग करेगा, तो ये कार्बोकेटाइन सबसे ज्यादा स्टेबल होगा। तो Q, Q के बाद R, यहां रेजोनेंस है, यहां भी रेजोनेंस है, लेकिन ये ज्यादा रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड है। नहीं, क्यू पी आर नहीं, sorry, Q P R S, Q P R S, Q P R S, third answer. बात समझ में आ रही है? एस एन वन है तो पूरा ध्यान किस पर लगा दो? कार्बोकेटाइन स्टेबिलिटी पर। कार्बोकेटाइन बना लो और उनकी स्टेबिलिटी को कंपेयर करो। Which of the best substrate for SN2 in each of the following pair? SN2 के बारे में पूछा बेटा, इसमें से SN2 यहां पर रहेगी, ठीक है, यहां पर SN2 इसके लिए Best रहेगी। क्राउड चेक करना है, SN2 के लिए क्या चेक करना है? क्राउड चेक करना है बेटा। यहां पर SN2 भी मैंने कहा था अल्फा कार्बन पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग है, अल्फा कार्बन पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग है, तो वो इजीली ट्रांजिशन स्टेट को क्या करेगा? स्टेबलाइज कर देगा। और इन दोनों में से वही सेम कंडीशन, तो first second first second first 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 second first first answer क्या आ जाएगा? फोर्थ आंसर आ जाएगा बेटा। क्लियर है? यहां पर आप देखें डीएमएसओ के साथ सोडियम साइनाइड दिया है, रिएक्शन कौन सा होगा बेटा? SN2। SN2 का मतलब जहां पर लिविंग ग्रुप है उसका कॉन्फ़िगरेशन चेंज कर दो, तो कौन सा आंसर आ जाएगा? सेकंड आंसर आ जाएगा, बाकी कोई कोई चेंज नहीं है। आंसर क्या, किसके मैकेनिज्म? SN2 के through. Swarts reaction is used in preparation of, Swarts reaction किसके प्रिपरेशन में काम आता है बेटा? फ्लोराइड्स के। और फिंकलस्टाइन रिएक्शन किसके प्रिपरेशन में काम आता है? आयोडाइड्स के। तो यहां पर fluorides. Which of the following statement is are correct about SN2? SN2 के लिए स्टेटमेंट पूछा है, 1 degree alkyl halide most easily gives SN2 reaction. बिल्कुल सही है, SN2 के लिए 1 डिग्री होना चाहिए। Polar aprotic solvent favours SN2, ये भी करेक्ट है बेटा। It is a single step reaction, ये भी सही है। आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? फोर्थ आंसर आ जाएगा।
कौन सी रिएक्शन है बेटा? फिंकलस्टाइन। किसके बारे में बात कर रहा हूं मैं? फिंकलस्टाइन की बात कर रहा हूं। तो Finkelstein reaction halogen exchange reaction है, हैलोजन विनिमय अभिक्रिया है, बिल्कुल सही है। Configuration of product is R, ये जो है वन टू थ्री फोर बिल्कुल सही है, आर कॉन्फ़िगरेशन जा रहा है। Walden inversion is seen during the above reaction, ठीक है। एस एन टू प्रोसेस कैसा है ये? S N two, S N two reaction में क्या होता है? वाल्डन इन्वर्जन, इन्वर्जन प्रोडक्ट बनता है। ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही दिया हुआ है। आंसर क्या आएगा बेटा? ऑल ऑफ these, सारे के सारे स्टेटमेंट सही दिए गए। What is incorrect about E two reaction? E two अभिक्रिया के बारे में असत्य क्या है? एंटी एलिमिनेशन बिल्कुल सही है। Carbocation is formed as an intermediate, ये इनकरेक्ट है। इनकरेक्ट पूछा आपसे, असत्य पूछा है। ऐसे ई टू रिएक्शन में कार्बोकैटायन नहीं बनता, अनस्टेबल ट्रांजिशन स्टेट बनती है बेटा। तो आपका आंसर इसमें आएगा सेकंड, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं। A hydrocarbon of molecular formula C six H fourteen on monochlorination gives two product. Identify the structure of hydrocarbon. आपको ये चार स्ट्रक्चर दे रखी है सी सिक्स एच फोर्टीन के साथ, उसको चेक करना है जिसमें आपको क्या मिले, टू प्रोडक्ट, दो उत्पाद मिलने चाहिए। तो अगर मैं इसका क्या करूं, ब्रोमो, मोनोब्रोमिनेशन, वन टू थ्री प्रोडक्ट बन सकते हैं, वन टू थ्री प्रोडक्ट बन सकते हैं, वन टू टू प्रोडक्ट बन सकते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव की बात कर सकता हूं। आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? थर्ड आंसर आ जाएगा। ठीक है बेटा। फिंकलस्टाइन रिएक्शन की बात हो रही है यहां भी। अब ये रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन की तरफ इजीली मूव हो जाती है, फॉरवर्ड डायरेक्शन की तरफ इजीली मूव हो जाती है। उसका रीजन क्या है बेटा? उसका रीजन ये है, NaI acetone में डिसॉल्व हो जाता है, लेकिन NaCl acetone में डिसॉल्व नहीं होता है। यानी कि इन दोनों की एसीटोन में सॉल्युबिलिटी में डिफरेंस होने की वजह से ऐसा हो रहा है। तो इसी से रिलेटेड आपका आंसर आएगा, third answer, NaCl is less soluble in than NaI in acetone. बात समझ में आ रही? तो जब NaCl acetone में डिसॉल्व नहीं होगा तो लीस्ट लिए प्रिंसिपल के थ्रू फॉरवर्ड रिएक्शन फास्ट हो जाएगी। Which of the following is correct is of dehydration? निर्जलीकरण का सही क्रम। डिहाइड्रेशन कार्बोकैटायन को फॉलो करता है, कार्बोकैटायन को फॉलो करता है बेटा। तो इसको यहां से रिमूव करो कार्बोकैटायन, इसको रिमूव करो कार्बोकैटायन, इसको रिमूव करो कार्बोकैटायन, इसको रिमूव करो कार्बोकैटायन। अब इन चारों में से सबसे ज्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन फोर्थ होगा, इसलिए फोर्थ से डिहाइड्रेशन बहुत इजी होने वाला है। उसके बाद कौन सा नंबर आएगा? थर्ड आएगा। रेजोनेंस स्टेबलाइज हो रहा है ना बेटा, अनुनाद हो रहा है यहां पर। अब ये वन डिग्री है और ये टू डिग्री है, तो टू डिग्री की बात करेंगे हम, फिर वन डिग्री की बात करेंगे हम। तो four three two one, four three two one, four three two one, four three two one, second answer आ गया बेटा आपके पास, ठीक है। Which of the following reaction will give ether as a main product? कौन से अभिक्रिया में मुख्य उत्पाद के रूप में ईथर प्राप्त होगा? चलो देखते हैं। पहले ये दोनों रिएक्शन करेंगे, इन दोनों की रिएक्शन से आपको क्या मिलेगा? O negative Na positive plus hydrogen gas, ठीक है। अब ये रिएक्ट करेगा किसके साथ? C S three C H two B R के साथ। कौन सी रिएक्शन? S N two. Product क्या मिल गया? ईथर। ये ऐसे बेटा, प्रोडक्ट क्या मिल गया? ईथर। फर्स्ट से ईथर बन रहा है। सेकंड की बात करें, M E three C O negative N A positive. अब इसकी रिएक्शन करवा रहे हैं किसके साथ? एराइल हैलाइड के साथ, जो कि पॉसिबल नहीं है, रिएक्शन नहीं होने वाली है यहां पर, ईथर नहीं बनेगा। इसकी बात करें थर्ड की, तो C S three C H two C H two O negative N A positive ये बनेगा पहले, और ये है थ्री डिग्री, और थ्री डिग्री में ईथर नहीं आता, थ्री डिग्री में एलिमिनेशन हो जाता है। तो ईथर कहां से मिल रहा है आपको? ओनली फर्स्ट। कहां से मिल रहा है? ओनली फर्स्ट से मिल रहा है बेटा। The major product of following reaction, निम्न अभिक्रिया का मुख्य उत्पाद क्या होगा? पहले रिएक्शन देखो बेटा, इसमें न्यूक्लियोफाइल है, ये आपको क्या दे रखा है? डाईमिथाइल फॉर्मेमाइड डीएमएफ, और डीएमएफ पोलर एप्रोटिक होता है। डीएमएफ जब पोलर एप्रोटिक है तो हम किसकी बात करेंगे बेटा? एस एन टू की बात करेंगे, और एस एन टू है तो इन्वर्जन की बात करेंगे। क्या करेंगे? इन्वर्जन की। तो यहां पर आपको फोकस करना है, ब्रोमीन कहां पर है? वेज बॉन्ड पर है, तो जो न्यूक्लियोफाइल होगा उसे डैश बॉन्ड पर कन्वर्ट करते हुए देखें आप, एक ही ऑप्शन दिया हुआ इसमें। फर्स्ट प्रोसेस कौन सा? S N two inversion product, ठीक है बेटा। Which of the following is most reactive for this Aryl halide nucleophilic substitution reaction normally नहीं देते, स्पेशल केस में न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन देते हैं, एरोमेटिक न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। उसमें अगर एराइल हैलाइड की ऑर्थो पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप हो तो रिएक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है। तो इनमें से यहां पर एक NO2 दिया हुआ है, दो NO2 दिया हुआ है और यहां पर तीन NO2 दिया हुआ है, तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन सा होगा? फोर्थ। ठीक है, दो रिएक्शन दे रखी है आपको, इनकी रिएक्टिविटी रेट कंपेयर करनी है। तो ऊपर NaOH है, यहां SH है, तो आपके पास OH नेगेटिव भी है, SH negative भी है, OH नेगेटिव भी है, SH negative है। सॉल्वेंट कैसा है? Polar protic. Solvent कैसा है? Polar protic. बेटा ये अच्छे से आपने पढ़ा हुआ होगा कि जब हम टॉप टू बॉटम चलते हैं, टॉप टू बॉटम चलते हैं तो सॉल्वेंट का न्यूक्लियोफिलिक स्ट्रेंथ पर बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है बेटा। अगर आप पोलर प्रोटिक की बात करेंगे तो जैसे जैसे साइज को आप इंक्रीज करेंगे वैसे वैसे न्यूक्लियोफिलिक स्ट्रेंथ क्या होती चली जाएगी, इंक्रीज होती चली जाएगी। सॉल्वेंट कैसा होना चाहिए? Polar protic. ये आपके पास आ गया strong nucleophile. Polar protic solvent में साइज इंक्रीज करने से न्यूक्लियोफिलिक स्ट्रेंथ इंक्रीज हो जाती है, क्योंकि साइज अगर डिक्रीज है तो वो पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट में हाईली सॉल्वेटेड फॉर्म में अवेलेबल होता है, तो न्यूक्लियोफिलिसिटी डिक्रीज हो जाती है उसकी। तो SH strong है, इसका मतलब ये रिएक्शन फास्ट होगी और ये रिएक्शन यहां पर स्लो होगी। तो reaction first occurs at faster नहीं बेटा, reaction second occurs faster rate than the second answer आ जाएगा। कौन सा आंसर आ जाएगा बेटा? सेकंड आंसर आ जाएगा। ठीक है, मैं उम्मीद कर रहा हूं आप लोगों को इस सॉल्यूशन को देख करके अपने जो डाउट हैं उनको क्लियर करने में हेल्प मिली होगी। किसी क्वेश्चन में आपको फिर भी कोई डाउट है तो इस वीडियो को आप दोबारा देखें बेटा, पर्टिकुलर उस क्वेश्चन पर फोकस करें, देखें आपने कहां मिस्टेक की है, तो आपको वो डाउट अच्छे से क्लियर हो जाएगा। लगे रहे बेटा, अच्छे से तैयारी करें, सिलेक्शन लेना है। Thank you, जय CLC.